हमारे एक्जाम में का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा बोले तो निबंद लेखन होता है है ना और निबंद लेखन में हम लोग सबसे ज़्यादा मार्क्स ले सकते हैं है क्या नी तो 5-6 मार्क के निबंद लेखन आते हैं अगर वो हमें नहीं आया तो हमारे मार्क्स जो है वो कट जाते हैं है क्या नी तो मैं उशलनी अबली कर और आप लोगों की तो फ्रेवरेट टीचर हूँ ही है ना तो आज मैं आप लोगों को एक्स्प्लेंड करने जा रह लिखने के लिए आवशक एवं योग्य बाते निबंद साहित का एक महत्तो पूर्ण अंग है है ना वो तो है ही important पांचवीक अक्षा से ही छात्रों को निबंद लेखन का उचित मार्ग दर्शन देना जरूरी होता है अब फर्ट स्टेंडर से लेके फोर्ट स्टेंडर त है तो निबंद का मतलब ही यही है कि दिये हुए विशेपद छात्र बिना बंदन के जो सोचे वह लिखे अभी निबंद का मतलब क्या होता है निबंद का मतलब जो भी टॉपिक आप लोगों को दिया हुआ है निबंद लिखने के लिए तो without any burden अपने views आप लोग उसमें लिख सके अपने मन की विचार जो होते है वो आप लिख सके ठीक है चात्र उस विशेई संबंधी विचार करते है और सामगरी भी एकत्र कर लेते है अब जो भी topic दिया होगा आपको तो आप लोग उसके बारे में सोचते है है ना फिर क्या-क्या मैं लिखू इसके उपर उ तो किन्तु लिखते समय उचित रूप से प्रकट नहीं कर पाते लेकिन क्या होता है बहुत सारी विचारतों है मन में लेकिन उसको किस तरह से हमें लिखना चाहिए उसमें आप लोगों को confusion होता है जो लिखते है उसमें वरतनी की भूले करते है या वाक्य रचना दोश पूर होती है तो grammatical mistakes करते हो और जो भी sentence बनाते हो न वो incomplete होता है या फिर जो आप लोग बोलना चाहते हो आपका जो message है वो आप लोग बराबर से नहीं पहुंचा पाते है आप proper word जो है उसके लिए आप लोग नहीं use करते है और वो जो message होता है आपने जो सोचा है वो आप convey नह ध्यान देना आवश्यक है तो अभी यह जो भी difficulties आती है आप लोगों को ऐसे लिखने के लिए तो उसको हम लोग थोड़ा भी इस point के उपर हम लोग ध्यान देंगे ना तो आप उसमें से दूर कर सकते है वो जो problem है वो जो कठिनाई है वो जो difficulty है वो आप इन particular points के उपर concentrate कर दोगे ध्यान दोगे तो वो difficulty जो है आप लोगों की दूर हो जाएगी तो एक जिस विशय पर निबंद लिखना है उसकी पूरी जानकारी छात्र को दी जानी चाहिए अभी जो भी topic आपने select किया है उसके उपर आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए knowledge होना चाहिए मालूमा को मेरा परिवार लिखना है तो पूरा आपको आपने परिवार के बारे में पता होना जरूरी है है ना वो तो simple है हमें तो पता होता है छोटी कक्षाओं में यह कार्य शिक्षक को करना होता है जब तुम लोग lower class में पढ़ते हो छोटे क्लास क्षा में पढ़ते हो तभी य जंदरली तुम्हें ये सब जानकारी दे देनी चाहिए चित्रों एवं अन्यसाधरों के माध्यम से यह कार्य किया जा सकता है तो विदा हेल्प आफ पिक्चर्स या फिर दूसरे किसी वे से आप लोग ये कर सकते हैं चात्रों को विशाई का आरंभ आरंभ याने स्टार्ट म लोग ने जब निबंद लेखन किये है ना लाइश्ट्रीम में उसमें मैं ये सब डिटेल दिया हुआ है तो स्टार्ट कैसे करना चाहिए सेंटर में बीच में क्या आना चाहिए और एंड किस तरह से करना चाहिए ओके आप मेरे निबंद देखोगे तो आपको समझ में आह मैं मेरी मा से बहुत प्यार करता हूँ मैं मेरे पिता जी से भी बहुत प्यार करता हूँ मेरा चोटा भाई है मैं उसे भी बहुत प्यार करता हूँ मेरे नानी है उसे मैं बहुत प्यार करता हूँ मेरे दादी है उसे भी मैं बहुत प्यार करता हूँ इट मीन्स रिपीटि लिख रहे हैं एक ही वाक्या तो वो अलाउड नहीं है, ओके, हाँ, उसे तीन चार परिच्छे दो में लिखना चाहिए, ठीके, या फिर अलग-अलग एंगल से तुम लोग उसे लिख सकते हो, जैसे मेरे परिवार वालों से बहुत प्यार करता हूँ, हमें दुसरे का बहुत करते हैं, बहुत ध्यान देते हैं, तो whatever it will be, then four, निबंद की लिखावट सुन्दर और स्पष्ट होनी चाहिए, जो बहुत बढ़ी ट्रेजिडी होती है तुम लोग के साथ में, लिखने को बहुत कंटाला आता है तुम लोगों को है न, और specially Hindi and Marathi के लिए तो पूछो ही मत क्योंकि मैंने देखे हैं न, नोटबुक्स बच्चों के, specially Hindi and Marathi में, बारा खड़ी लिखने के लिए देते हैं न, उनलों को, my God, देखके ही पता चलता है कि कितना कंटाला करके लिखा हुआ है, जब लिखना ही है, कोई काम करना ही है, तो कंटाला करके क्यों करना है तुम मेनत करके भी थोड़ा मन लगा के करो न, कंटाला करके क्यों करते हो, तो हैंड रेटिंग देखके ही पता चलता है कि कितने जान के उपर लिखा हुआ है यह जो भी लिखा है वो, तो बिल्कुल आप ऐसे मत करना, इमानदार से, जो भी काम करो इमानदारी से करो, मैं तो य आइ-फाइ लिखने जाओगे तो शब्दों का अर्थ पता नहीं होता, फिर वो कुछ भी गढ़बर लिख दोगे, फिर मांस जाएंगे तुम लोगों के, ओके, तो सिंपल लेंगवेज में लिखना चाहिए, मेरा नाम ये है, मैं इतने कक्षा में पढ़ता हूँ, मेरे प तुम लोगो सला देती ही रहती हूँ, कि एक पर्टिकुलर टॉपिक को पक्का करके ही रखना है, आपको मेरा प्रियत्योहार जो बहुत कौमन होता है, आता ही है, और फिर सुसंत्रता दिवस होता है, उसके ओपर किसी भी आत्मकथन लिखो, आत्मकथन पर निबंद लिख पर निबंद में उत्तम पुरुष वाचक सर्वनाव मई का उपयोग किया जाता है, अवि जैसे के देखो, एक पेड की आत्मकथा, अवि पेड की आत्मकथा है, तो पेड जो है न, वो उसके बारे में बता रहा है, उसकी आटो बायोग्राफी, तो वो बोलेगा न, इसे ह के मैं एक पेड हूँ, मैं जब छोटा था, तो ये कता था, जब मैं बड़ा हुआ, फिर मुझे पानी मिला, फिर मुझे कोई काटता है, कोई तोड़ता है मेरे पत्तों को, मैं, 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 बकरी के तरह करके, आत्मकथा लिखनी होती है, ठीके, ओके, ऐसे निबं सिटी प्रेजेंटेंस में अभी क्या है सिचुएशन भविश्य उसके बाद फ्यूचर में क्या हो सकता है उसके बारे में overall इन्हें बातों पर ध्यान रखकर निबंद लिखा जाता है ये मुद्दे आत्मकता के प्रत्यक विशय में उपयोगी है किसी की भी आउटोबायोग अब है इस में क्या सिचुएशन है वर तमान इस्तिती क्या है आज ही मुझे आकर काट के चले गए अभी एक वो डाली थी समझो बड़ी एसे वो था उसने बताया भाई आज भी आज ही मुझे काट के चले चले कटने वाले है बोलो पैड़ रो रहा है तो अगर इसी तर से अगर आप लोग काटते जाओगे मुझे, तो भविषय में आपको carbon dioxide है, oxygen मिलेगा ही ने, आपको खाना नहीं मिलेगा, आपको फल नहीं मिलेगा, फ्रूट नहीं मिलेगा, कुछ भी नहीं मिलेगा, आप लोगों को, के, तो कोई भी autobiography होती है, आत्मकतन होती है, तो ये points निबंद ये सारे points हम लोगोंने अल्री cover कर दिये है, तो प्लीज आप जरूर देखेगा, playlist में जाकर, जो भी विषय आपको चाहिए, वो विषय के लिए निबंद अल्री uploaded है, हागर नहीं है कोई आपका topic भई, तो मुझे जरूर comment करके बताना, मैं upload करूंगी, आप लोग लिख सकते हैं, तो मैं हमेशा आपको बोलते देती हूँ कि read किया करो, read किया करो, अपने lessons, हर रोज read किया करो, हर रोज stable एक बार read किया करो, ताके, everyday अगर आप करोगे ना, तो आपको बहुत ज़्यादा load नहीं आएगा, फिर परसरीजा में और आज लेके मेटके book ना, त का खीक है, तो आप लोग को हर रोज read करना चाहिए, हर रोज एक subject का lesson read करना ही चाहिए, ओके, तो चला दिन मिलते हैं बहुत जल्दी ही, अगली वीडियो में, तब तक के लिए, all the best आप लोगों को, and बाई बाई